सरफ्राज जी आप सच्यवाले में आए हुए हैं आपके हाथ में काफ़ी मोटा दस्तावेज हैं हम देख सकते हैं एक सवाल है कि आप कॉरेटीव बैंक zero हमेशा से विबाद आप उसी का मामला लेकर के आए हुए हैं क्या है मामला और आप इतने आतूर क्यों है इसको लेकर के देखें मामला यह है कि राजस कुमार तिवारी अभी वर्तमान में मुख्ये कारपालक पताधिकारी उनको परभार दिया गया है वो तीस तारी को रिटार्मेंट हो रहा है म महीं पर उनको अभी वर्तमान में सियो बना गया है उसी बैंक में साज सजा के लिए नेटवर्किंग के लिए वह काम हुआ था उसकाम जो है एक इकब का म के लिए एकब कर क्या ह Campus पर क्या होता कि एक काम कि एक प्राक्लन फट जी 128уг एफ फैल कुल रोड चलते हस्ताक्षर करवा लिया इसमें बाइंग का जो कमिटी होती है उसे किसी भी प्रकार का कोई प्रस्ताव नहीं लिया गया है यह फर्जी तरीके से हुआ और इसमें परमानित है कि सुसिल कुमार तिवारी जो है इसमें दोसी है इन पे गवन का मामला है और इसमें जो है एफ हाई यार जो है कोतवाली थाना में 36 ओबलिक 2019 में एफ हाई यार लोज है जो सारा धारा नन बेलेबूल है उसके बावजूद है वर्तमान में जो अभी बैंके मुख्य कार्जपालक पताधिकारी थे वो एक सडियंत्र एक साजिस कहिए उसके तहत जो है इनको प हामला कि यहां मंत्राले से कारिवाय हो रही रही है लिगार ऑर नहीं दको उनको पुलिस को उनके घर से उठा के लिए कि थाना बन करते हैं तो अगर नहीं कर रहा है तो मतलब प्रसाशन किसी के इशारे पर काम कर रहा है या तो उनको किसी का शय है देखिए उन पर धारा लगल है यह 420 है 406 है 409 है 460 है 460 है 430 है 120 है 349 है 36 ऑबलिक 2019 का मामला है यह 2019 से अब तक जो है पुलीस कारवाइं नहीं कर रहे हैं यह सबसे बड़ा सवाल निसान है आखिर एक अभी आप देखे होंगे अभी सईयद रियाज अहमत को फायर लोज हुआ और तुरंत उसको गिरफतार करके जेल भेज़ जा गया और यहां पर गबन का मामला है गबन परमानित हुआ यह हम नहीं कर रहे हैं कोपरेटिव रजिस्टार ही जो इसको जाच की है चार सदस्य जाच की और जाच में परमानित हुआ उसके बाद समिक्षा बैठा की गई उस सारा रिपोर्ट लगा हुए और सभी अभी ह इसका कारे बाहर तो मतलब बादल पत्र लेख जो खरिशी मंद्री है उनके हाट जी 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 अभी उन से जब आपकी मुलाकात हुई जब आपने बात रखा तो बादल पत्र लेख ने क्या आपको बोले उन्हें ने कहा यह गंभिर विशय है मैं अभी तोरीद इस पर संग् तीन दिन में अगर कारवाई सुनिश्चीत नहीं की जाती है तो यह एक बहुत बड़ी सोची समझी साजी से जो अभी वर्तमान में जो है मुख्यकारजपालक पताधिकारी हैं जो CEO है बैंक के वो छुटी में चले गया है अच्छा एक सडियंत्र है इसमें और वो जो है इ आपना अगर नहीं होता है कोई बीक और अंतता हमको सुनिश्चीत करवाने के लिए ऎन पर आपको क्षटाना पड़ए हम खट खटाईंगे अच्छा एक शीज बताईया आमुमन आम तोर पर देखा गया है कि जो यह होता है क्या बोलते हैं कि जो सरकारी कार प्रणाली होती है कार करने का तरीका उडबा बन चुका है मतलब बंद हो चुका एक तरह से अगर आप इंसाफ के लिए जाएगा या आप आवाज भी उठा है ना कि हाँ यह गलत है यहां ब्रस्टाचार हो रहा है ठीक लेकि उस पर करवाई नहीं होगा आपको आसवासन जरूर मिलेगा जी तो कब तक आसवासन लीजिए और कब तक सहीएगा कि अपसर साही में बहुत बड़ा चीज उबर के आया है कि नेताओं से भी बेहतर यह नेताओं को भी जीत चुके हैं नेता तो जनता को आसवासन देती है अब अपसर लोग भी आसवासन देने लगे हैं जबकि इनको मालूम होना चाहिए कि यह लोग सेवक है यह लोग सेवक होने के नाते जो है आपना कार को सदभावना पूर्ण नहीं करते हैं यह हमेशा अ कारवाई होगा कुछ बूले हैं हमने कहा है कि तीस तारीक रिटाइर्मेंट बेनिफिट ले रहा है और उन्हीं को गरप गिरफतारी नहीं हुआ है इसमें केश हुआ 2019 में केस नंबर 36 है और इसमें कुंडली मार के था जब एक सेद रियाज पे यह लगता है और तुरंत उन्हें परमानित है उसके प्लिस एक दिन भी इनके घर नहीं जाती है यह तो कम से कम पुरुस्कृित कर दीजिए तो मन में संतुष्टी होगा तो चलिए बाए मंत्री साब कारवाई नहीं कर पाए तो कम सकंद पुरुष्कृत कर दिये और अभी पुरुष्कृत किये हुए है जिस पर फाइयार गबन का आरोप है जांस में परमानित है फाइयार लोज है उसको सलाकों के पीछे होना चाहिए तो कोप्रेटिव की देख ने चाहता है इसा बहुत अंतर है देख रहा है सचाय दिक रहा आपकेester नहीं रहा है इसे क्यों ने नेफ्ज़ नेहीं हो रहा है कोई देख क्यों ने रहा है हम लोग तो अभी मिलके दिये हैं और हम लोग भी बुला गिया है कि हम इसक्र आपका शंगठन मुद्धे को कहा तक ले जाएगा जब तक इस पर नियाएं होगा कारवाई सुनिश्चित नहीं होगी तब तक अगर हम लोग देख लेते हैं तीन दिन के अंदर कोई सार्व कारवाई सुनिश्चित नहीं हो जाती है तो बिरसा मुंड़ा पुरष्ट चारी रोधक शंगठन जो है इस पर रोड में उतरके सरकार को जगाने का काम करेगी और इस मामले में सीगर जो है कारवाई सुनिश्चित करने का मांग करेंगी